जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ Most Important Questions जो कि आपके पिछले साल के एग्जाम्स में, चाहे वो दोस्तों क्लर्क का एग्जाम हो, चाहे टेक्निकल, ट्रेड्समैन या फिर जीडी का हो, सभी एग्जाम्स में ये सभी क्वेश्चन जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी बार रिपीट हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें एक एक क्वेश्चन अच्छे और सेलेक्टेड लेवल का है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना अगर फौजी बनना चाहते हैं तो। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, निम्नलिखित नदियों में से किस नदी का उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र से नहीं है? Which of the following rivers does not originate in Indian territory? Option हैं आपके गंगा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा या फिर गोदावरी। तो दोस्तों इनमें से ऐसी कौन सी नदी है जिसका उद्गम स्थल जो है वो भारत में नहीं है, भारत से बाहर है? तो ऑप्शंस मैं आपको बता चुका हूं। तो दोस्तों ऐसी केवल इनमें एक ही नदी है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र, जिसका उद्गम स्थल भारत से बाहर है। तो क्वेश्चन नंबर 1 का सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? What is the unit of light year? तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है दोस्तों आप सभी को पता है, इस क्वेश्चन को मैंने काफी बार रिपीट कराया है, डिस्टेंस यानी कि दूरी का। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 3 है, क्रिप्स मिशन के भारत आने पर भारत का वायसराय कौन था? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। Who was the viceroy of India when Cripps mission came to India? ठीक है, जब क्रिप्स मिशन जो है वो भारत आया था तो उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों उस समय भारत का वायसराय था लॉर्ड लिनलिथगो, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 4। Question number 4 है हमारा, the chief election commissioner hold office for a term of. मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय तक का होता है? तो दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि the chief election commissioner का जो कार्यकाल होता है दोस्तों वो होता है मैक्सिमम 6 इयर्स का, या फिर इनकी एज 65 इयर्स तक ना हो, जो भी दोनों में से पहले हो जाएगा। इनका अगर दोस्तों एज 65 से कम रह गई और अगर 6 साल का इनका कार्यकाल हो गया तो ये रिटायर हो जाएंगे। और उसके बाद में अगर इनकी कार्यकाल 6 साल का पूरा ना भी हो लेकिन इनकी एज अगर 65 ईयर हो जाएगी तो इनको जो है वो रिटायर हो जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 4 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी 6 ईयर। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 5। Question number 5 है हमारा, The Arthashastra was written by, Arthashastra किसके द्वारा लिखा गया था? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेबल क्वेश्चन है, चाहे आप आर्मी की किसी भी दोस्तों ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 5 का दोस्तों जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी रहेगा, चाणक्य। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? चाणक्य के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 6। 6 नंबर क्वेश्चन है, the coil in a heater is made of. Heater में कॉयल किसका बना होता है? तो दोस्तों हीटर की जो कॉयल होती है वो बनी होती है नाइक्रोम की। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 7। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि दोस्तों इन वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले हमने आपके लिए 500 क्वेश्चन की एक सीरीज चलाई थी, जिसमें मैंने वो क्वेश्चन लिए थे जो आपके आर्मी के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर में पिछले कई सालों से लगातार रिपीट होते हुए चले आ रहे हैं। तो आपने अगर वो वीडियोस को नहीं देखा है तो उसके मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, स्पेशल GK GS videos करके, आप उस प्लेलिस्ट के एक एक वीडियो देख लें, करीब उसमें 33 वीडियोस हैं, ठीक है, क्योंकि आपके ज़्यादातर क्वेश्चन दोस्तों उन्हीं वीडियोस से आने हैं, ठीक है, क्योंकि वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में से निकाले गए क्वेश्चंस हैं। तो क्वेश्चन नंबर 7 है दोस्तों, in which year was the Nobel Prize awarded to Rabindranath Tagore? Rabindranath Tagore को नोबेल पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था? तो सबसे पहले तो बता दें दोस्तों कि रविंद्रनाथ टैगोर के लिए जो नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था वो किस क्षेत्र में किया गया था। उनकी एक कविता थी दोस्तों गीतांजलि, और साहित्य के क्षेत्र में इनके लिए जो है वो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब चलते हैं दोस्तों कि इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किस वर्ष किया गया था। तो दोस्तों उनके लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, Question number 8, National Science Day is celebrated on. राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है दोस्तों प्रतिवर्ष 28 फरवरी के लिए। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 9। 9 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, Alexander defeated dash in the battle of Hydaspes. Sikandar ने हाइडेस्पेस की लड़ाई में किसको हराया था? तो दोस्तों इन्होंने हराया था पोरस के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। ओके, अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैंने पर्सनली काफ़ी बार रिपीट होते हुए देखा है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है दोस्तों? यह है कर्नाटक में। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11। 11 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत की लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे? Who among the following was the first speaker of independent India's Lok Sabha? Option है आपके M A Ayyangar, Baliram Bhagat, GB Mavalankar और मीरा कुमार। तो दोस्तों स्वतंत्र भारत की लोकसभा के जो पहले अध्यक्ष थे उनका नाम था जीबी मावलांकर। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 12, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है आपके स्वामी दयानंद सरस्वती, राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद और रविंद्रनाथ टैगोर। तो रामकृष्ण मिशन की दोस्तों जो स्थापना की गई थी वो की गई थी स्वामी विवेकानंद के द्वारा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 13, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी काफ़ी बहुत बार रिपीट होता रहता है आपके एग्जाम में। What was the childhood name of Gautam Buddha? Gautam Buddha के बचपन का नाम क्या था? तो दोस्तों इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वैसे तो मुझे बोलना ही नहीं चाहिए क्योंकि मैं आपको आपके एग्जाम को देखते हुए वो क्वेश्चन आपके लिए मैं सेलेक्ट करता हूं जो कि सभी के सभी क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन फिर भी अगर मुझे कुछ लगता है कि इन 15 में से भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तभी मैं उसको बोलता हूँ। तो जिस क्वेश्चन को मैं इंपॉर्टेंट बोलूँ तो आपको उसके लिए गहराई से जो है वो समझना जरूरी हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 14 है, who is known as the missile man of India? Missile man के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो दोस्तों मिसाइल मैन के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? डॉक्टर APJ Abdul Kalam, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। Where is the headquarters of Reserve Bank of India located? भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना, सॉरी दोस्तों, जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, वो है मुंबई में। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों यही 15 क्वेश्चंस थे। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। और एक चीज़ और सुन लीजिए कि एक एक क्वेश्चन इस वीडियो का जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को फिनिश करने से पहले दोस्तों आप सभी को बता दें कि ये इस वीडियो की PDF file है और विद आंसर की, आप देख सकते हैं पूरे के पूरे आंसर मैं लिख चुका हूँ, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों ये PDF file है, इनको डाउनलोड कर लिया करें क्योंकि आपको YouTube पर ऐसे चैनल बहुत कम ही मिलेंगे जो आपको फ्री में PDF उपलब्ध करा रहे हैं। तो बिल्कुल फ्री में PDF है दोस्तों, आप चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए कल फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।